फ्रेंड्स, मैंने कुछ टाइम पहले आप लोगों से एडेनियम की रूट फीलिंग का वीडियो शेयर किया था और आप उसका वन वीक बाद रिज़ल्ट देखिए। रूट फीलिंग करने के बाद इसमें कितने अच्छे से फ्लावरिंग हो रही है। ये फ्लावर मुझसे गिर गया क्योंकि ये पुराना हो गया है ना, इसलिए यहाँ से झड़ गया। तो अब इसमें बहुत अच्छे से फ्लावरिंग होने लगी है और ये प्लांट जो मैंने ओपन रखा था इसे भी रिपोर्ट कर दिया। तो आप देख सकते हैं इसमें कितनी ज़्यादा अच्छी फ्लावरिंग हो रही है। बहुत ही प्यारे फ्लावर खिल रहे हैं और इनके फ्लावर का साइज़ भी आप देख सकते हैं कितने ज़्यादा बड़े साइज़ के फ्लावर खिल रहे हैं, क्योंकि इसका कोडेक्स बहुत हेल्दी है तो इसे अच्छे से न्यूट्रिशन मिल रहा है तो ये बहुत ही अच्छे से फ्लावरिंग कर रहा है। और देखिए वन वीक में ही ये मैंने इनकी जितनी भी ब्रांचेस की प्रूनिंग कर दी थी सभी में से आप देख सकते हैं ये न्यू न्यू सूट्स निकलना शुरू हो गई है। यानी रिपोर्टिंग के बाद ये बहुत ही फास्ट ग्रोथ कर रहा है, सभी ब्रांच में से ये न्यू सूट्स निकलना शुरू हो गई है। मैं आपको इसका आगे भी अपडेट दूंगी। तो आप एडेनियम की प्रूनिंग करने में बिल्कुल भी ना डरिए, आप इन्हें जितना प्रून करेंगे ये उतना ज़्यादा बूशी होगा और अच्छे से फ्लावरिंग करेगा। और इस वाले प्लांट की भी मैंने रिपोर्टिंग कर दी, तो देखिए इस पे भी कितने प्यारे फ्लावर खिले हुए हैं। इन सारे प्लांट में एक भी लीव्स नहीं है और फ्लावरिंग बहुत अच्छी हो रही है। कितने बंचेस में इसमें फ्लावर खिले हैं और ये कितने ज़्यादा ब्यूटीफुल लग रहे हैं। अभी तो ये फ्लावर का साइज़ थोड़ा छोटा है क्योंकि आप लोग को पता ही है कि मैंने इसे एक मंथ से सॉइल से निकाल के रख दिया था, तो इसे कोई न्यूट्रिशन, कोई पानी कुछ भी नहीं मिला है। फिर भी देखिए कितनी अच्छे से ये फ्लावरिंग कर रहे हैं। तो मेरे सारे ही प्लांट में रिपोर्टिंग के बाद बहुत अच्छे से फ्लावरिंग होने लगी है। और देखिए ये न्यू न्यू बर्ड्स भी इस पर बन रही है। और ये प्लांट देखिए, इसमें भी देखिए कितने अच्छे से बर्ड्स बन रही है। इस प्लांट की हर टिप में काफ़ी सारी बर्ड्स है। और यहाँ पे देखिए कुछ एफिड्स दिख रहे हैं। तो अडेनियम में इस तरीके से येलो कलर के एफिड्स होते हैं। तो मैं इस पे शैम्पू के पानी का स्प्रे कर दूंगी, नहीं तो फिर ये बढ़ते ही जाएंगे और फिर प्लांट की ग्रोथ रुक जाएगी। एफिड्स ना किसी भी प्लांट की टिप पे, स्पेशली जहाँ पे बर्ड्स होती है, ये वहीं पे लगते हैं और इनका सारा न्यूट्रिशन सक करते जाते हैं। और यहाँ पे देखिए यहाँ तीन फ्लावर खिले थे और इन तीनों ही फ्लावर की जगह पे अब सीड पॉट बनने लगे हैं। अब देख सकते हैं ये तीनों में ही सीड पॉट बन रहे हैं। तो मेरे प्लांट में ना काफ़ी ज़्यादा सीड बनते हैं और ये मेरे जितने भी सिंगल पेटल वाले आप एडेनियम देख रहे हैं ये सभी सीड से ग्रोन प्लांट है। ये मेरे ही गार्डन के सीड से ग्रोन प्लांट है। और यहाँ पे भी देखिए, यहाँ पे भी सीड पॉट बनने लगा। तो इतने छोटे छोटे से प्लांट में ये सीड बनने लगे हैं। अब फ्रेंड्स बारी है, मैंने ये कुछ अडेनियम के प्लांट ऑनलाइन बुलवाए हैं तो इसी की हम unboxing करेंगे। तो फ्रेंड्स, मैंने फाइव प्लांट ऑर्डर किए थे। मैंने फ़र्स्ट टाइम इस साइट से ऑर्डर किए हैं। तो हमेशा ये जो साइज़ दिख रहा है, इतने बड़े साइज़ का एक प्लांट होता था, लेकिन फाइव प्लांट इस छोटे से बॉक्स में आए हैं। तो देखकर ही लग रहा है कि प्लांट जो हैं वो काफ़ी छोटे साइज़ के होंगे, जबकि मुझे पिक में, कैटलॉग में काफ़ी बड़े साइज़ के प्लांट शो किए गए थे। बॉक्स का साइज़ देखकर ही मुझे बहुत डिसअपॉइंटिंग फील हो रहा है। ये मुझे फोर नाइन्टी नाइन का पड़ा है, यानी hundred rupees each delivery charge सहित है। बट प्लांट का साइज़ तो काफ़ी ज़्यादा छोटा ही है। अब इसकी फटाफट से unboxing कर लेते हैं और देखते हैं कि कैसे प्लांट निकलते हैं। मैंने फ़र्स्ट टाइम इस साइट से प्लांट ऑर्डर किए हैं। इसके पहले मेरे पास जितने भी मल्टी पेटल्स वाले अडेनियम हैं, सभी मैंने ऑनलाइन ही बाय किए थे और जो वेस्ट बंगाल से अयान घोष जी हैं, मैंने उनकी साइट से बाय किए हैं और वो बहुत ही जेन्युइन सेलर हैं। उनने जितने भी प्लांट भेजे हैं, सभी बहुत ज़्यादा हेल्दी, काफ़ी उनके कोडेक्स बड़े थे। अब ये देखिए, ये प्लांट हैं, ये कितने ज़्यादा छोटे साइज़ के हैं, कितने पतले पतले से प्लांट हैं। ऐसा लग रहा है कि सीडलिंग है ये एडेनियम की, काफ़ी ज़्यादा छोटे साइज़ के प्लांट निकल के आए हैं। खैर प्लांट हेल्दी कंडीशन में है, बट ये जिस तरीके से दिख रहे हैं तो ऐसा लग रहा है कि इसे बिल्कुल सेडी प्लेस में ग्रो किया गया है। आप जानते हैं कि एडेनियम डेजर्ट रोज़ है तो इसे हॉट टेम्परेचर यानी फुल सन पसंद होती है, पर इन्हें देखकर लग रहा है कि इन्हें एकदम सैडी प्लेस पे शिफ्ट किया गया है, ग्रो किया गया है। तो ये काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट लग रहे हैं। तो पैकिंग तो अच्छी की है, प्लांट भी हेल्दी है, लेकिन वही है कि साइज़ बहुत ज़्यादा छोटा है। और सबसे बड़ी बात ये है कि ये ग्राफ्टिंग वाले एडेनियम थे, मल्टी पेटल्स वाले, तो इस पे तो कहीं पे भी ग्राफ्ट नहीं दिख रहा है। आप देख सकते हैं ये बिल्कुल भी इन पे ग्राफ्टिंग नहीं दिख रही है। और मैंने भी मल्टी पेटल्स वाले के सीड ग्रो किए हैं तो उससे हमेशा सिंगल पेटल के ही प्लांट ग्रो होते हैं। इस हिसाब से तो ये सारे सिंगल पेटल के हैं, तो मुझे नहीं लगता कि इस पे डबल पेटल के फ्लावर खिलेंगे। तो इस तरीके से नहीं करना चाहिए, आप किसी के विश्वास के साथ नहीं खेलना चाहिए। मैंने बहुत ट्रस्ट करके इन्हें ऑर्डर किया था। इनके कलर बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल थे, इसलिए मैं इस साइट से बाय कर लिया, वरना मैं किसी और दूसरी साइट पे बिलीव नहीं करती हूँ। दूसरी चीज़ कि इन पे टैग भी लगकर नहीं आया है, यानी हम आइडेंटिफाई नहीं कर सकते हैं कि कौन सा प्लांट किस कलर का है। तो ऐसा नहीं करना चाहिए, क्योंकि हम बहुत ट्रस्ट करके ऑनलाइन शॉपिंग करते हैं और जब इस तरीके से हो जाता है तो ऑनलाइन शॉपिंग पे से ट्रस्ट उठ जाता है।
एनीवेज फ्रेंड, ये लॉस वाली डील नहीं है, क्योंकि हम सिंगल पेटल के भी अडेनियम बाय करते हैं तो वन फिफ्टी रुपीज़ से कम में नहीं मिलते हैं और ये हंड्रेड रुपीज़ में पड़े हैं। प्लांट हेल्दी भी हैं और सिंगल पेटल के फ्लावर भी ब्यूटीफुल लगते हैं। तो फ्रेंड्स, नेक्स्ट वीडियो में मैं आप लोगों से इन प्लांट की रिपोर्टिंग शेयर करूँगी। साथ ही ये जितने भी प्लांट की मैंने रिपोर्टिंग, प्रूनिंग की थी, इनका भी अपडेट शेयर करूँगी। तो आप मेरे चैनल पे बने रहिए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।